कपिल पत्र लिखता रहेगा। कपिल पत्र लिखता रहेगा। अब उसके नीचे फाइव नंबर, निम्नलिखित अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखे बोल रहा है। निम्नलिखित शब्दों के एक शब्द लिखे बोल रहा है। तो जो सत्य बोलता हो, जो सत्य बोलता हो उसको हम बोलते हैं सत्यवादी। कड़वी बात बोलने वाला कटुभाषी। देश पर मर मिटने वाला देश प्रेमी। जल में रहने वाला जलचर। जो पिता का भक्त हो पितृभक्त। इस तरह से बच्चों यह लेसन कंप्लीट होता है। आप सभी इसे देख देख कर अपने नोट कॉपी में अच्छे से उतारेंगे और याद करेंगे। और जब मैं आपसे मिलूँगी तब आप मुझे जितने भी आप लोगों ने पढ़ा है, लिखा है, वो मुझे सुनाएंगे। आज का आपका होमवर्क होगा क्वेश्चन नंबर ग, घ और अंग। इसे आप सभी अच्छे से कॉपी में लिखोगे, याद करोगे और मुझे दिखलाओगे। Thank you.